अब खाना खाने के लिए आपको बर्तन की जरूरत नहीं है और साथ ही खाना बनाने के लिए भी आपको गैस, चुला, इंडक्शन की भी कोई जरूरत नहीं है अब आप धोड़ी पर ही खाना बना सकते हैं धोड़ी पर ही चाय बना सकते हैं और धोड़ी में ही रोटी सेख सक यानि अगर आपके घर में एक भी महिला है तो आपको घर में गैस, सिलेंडर, इंडेक्शन, कैटल, लाइटर रखने की कोई जरूरत नहीं है आप बस अपने घर की महिलाओं को अपने कीचन की स्लैप पर लिटाइए और उनके धोड़ी पर मन्चाहा खाना बना लीजिए और धोड़ी में रोटी बोर कर खाते हैं, धोड़ी में चाय पीते हैं, धोड़ी में गरम पानी करके पीते हैं, तो आप सौ साल जी सकते हैं, आप अमर हो सकते हैं, यानि धोड़ी में खाना पकाकर, धोड़ी में खाना खाकर, आप अमरत्यों को प्राप्त कर सकते हैं, और हम यह दावा है भोशपूरी कलाकारों का भोशपूरी गायकों का भोशपूरी रेक्टर्स का जिन से पूछ दिया जाए कि धोड़ी को इंगलीष में क्या कहते हैं तो उनको पता भी नहीं होगा ढंक से उनको धोड़ी लिखने तक नहीं आएगा यहां तक उनको यह भी नहीं पता होगा कि इंसान के बॉड़ी में धोड़ी आखिर होता क्यों है इनको जानना ही नहीं है कि धोड़ी का असल यूज क्या होता है क्योंकि देखिए आह, कान, ना, गला, कान, हाथ, पैर, जीव, दात का यूज तो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष चुरूप से दिखी जाता है, लेकिन धोड़ी तो कपड़े के अंदर होता है, बोशपूरी के फुटपत्या वाले कलाकारों कोई नजर में इसका कोई यूज नहीं है, इसलिए इन लोगों ने धोड़ी को यूज समझ कर चाटना शुरू कर दिया, कोई धोड़ी छिल दिया, कोई उसको खोद कर कु बनाना शुरू कर दिया है, तो चलिए हम आपको आगे की वीजियो में बताते हैं क्या कि बोशपूरी कलाकार अपनी अपनी अनुसार धोड़ी का यूज कैसे कर रहे हैं, लेकिन उसे पहले, नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरमेंन विशाल और आप सब छोड़िये, कौन कड़ाही कि में पूरी चान के कड़ाही गंदा करें, फिर कड़ाही धुलने का एक अलग टेंचन, इसलिए लड़की कहती है कि आईए, मेरे धोड़ी में ही तेल डाल लिए, इसी में पूरी चान के, इसी में खा भी लिजिएगा, बाकि धोड़ी गं कि पीवा तराजा 100 साल जीवा यानि दारू बियर श्वास्त के लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है बस निर्भर करता है कि आप इसको कैसे पीते हैं कब पीते हैं अगर आप बियर को ग्लास या बॉटल के बजाए लड़की के धोड़ी में डाल कर पीते हैं तो आपके उम चारैं इस Nossa नहीं होगा कि आप अच्छे कर्म करते हैं या बुरे बलकि स्वर्ग नर्ग का फैसला इक बात से तय किया जाएगा कि आप दूध रोटि किस बरतन में खाय थे धोड़ी में या बरतन में अगर आप चाहते कि आपको मरने के बाद स्वर्ग मिले, जन्नक मिले, तो आप अभी से भी धोड़ी में खाना खाना शुरू कर दीजिए, वरना इसकी सजा नर्ग से भी बुरी होगी, बाकि जो लोग चाहते हैं कि उनको मिर्ट्यों के बाद मुक्ष की प्राप्ति हो, उनको एक सला है कि आप दान पूने करने की बजाए, चारो धाम जाने की बजाए, पूचा पाट करने की आपको कोई जरूरत नहीं है, आप धोड़ी के इर्द गिर्द चार चक्कर लगा लिजे, आपको चारो धाम जितना ही फल मिलेगा, आप धोड़ी में जल धार लिजे, अलग से आपको मंदि जाकर जल्द हारने की पूजा पाट करने की कोई जरूरत नहीं है बाकि ये सारे गाने सुनकर आपको समझ में आ गया होगा कि आपको अपने घर में चूला चौकी गैस सिलेंडर बरतन इंडक्शन रखने की कोई जरूरत नहीं है पूजा पाट तिर्चात्रा करने की कोई जर कुछ लोग तो कॉमेंट बॉक्स में आकर मुझे मेरी मा बहन की गाले भी देंगे जिसे हमको अब कोई फर्क नहीं पड़ता है और कॉमेंट बॉक्स में लिख कर जाएंगे कि तुमको लड़की होकर यह सब बोनले में शरम नहीं आती है तुम्हारे जैसे लोग ऐसे गाने क चुन-चुन का रील देखेंगे जिन लड़की उन्हें इन सारे भद्दे गानों पर अपना कपड़ा उठा उठा कर धोड़ी दिखाया होगा धोड़ी पर फोकस किया होगा बाकि अच्छा है ऐसे ही धोड़ी पर गाने बंगते रहेंगे तो आने वाले दिनों में बिहार कि युवा अपना भविशे भी इसी धोड़ी में खोजेंगे बाकि आपको वीडियो कैसे लगी अपने रैकमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा विलाल वीडियो को समात करते हैं मिलते हैं ऐसे किसी नया वीडियो के साथ तब तक मुझे इजाज़त दीशियो धन्यवा